आज हम न्यूट्रिशन मैनेजमेंट ऑफ Animals के बारे में स्टडी करेंगे। पशुओं का आहार प्रबंधन। इसमें जो केटल है, जो गो पशु है, उनका यदि हम न्यूट्रिशन मैनेजमेंट के बारे में स्टडी करें तो ये बात आएगी कि वर्ल्ड में हमारा देश इंडिया मिल्क प्रोडक्शन में प्रथम स्थान पर है, लेकिन हमारे देश में अभी भी पर कैपिटा एनिमल प्रोडक्शन बहुत कम है। इसका मुख्य कारण क्या है कि यहाँ सस्ता और बैलेंस डाइट की जानकारी का अभाव है। डेयरी फार्म पर पशु पोषण, एनिमल न्यूट्रिशन एक मैनेजमेंट का अहम हिस्सा है। किसी भी फार्म पर कुल लागत का 60 से 70% भाग उसके न्यूट्रिशन पर खर्च होता है। सस्ते व संतुलित आहार द्वारा अल्प व्यय पर अधिक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता। यदि हम भोजन बैलेंस देंगे, सस्ता देंगे, तो कम खर्च करके अधिक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। अतः अधिक दूध उत्पादन की नींव पशु के बाई बर्थ से प्रारंभ करनी चाहिए। इस, इसका मतलब है कि उन बछड़ों को जन्म से ही अच्छा पोषण दिया जाना चाहिए। अब हम स्टडी करेंगे, जैसा कि इसमें दिखाया गया कि न्यूबॉर्न काफ का हम पोषण कैसे करेंगे, न्यूट्रिशन कैसे करेंगे। नवजात पशुओं का पोषण, जो न्यूबॉर्न काफ है, जो केटल काफ है, उनका पालन पोषण उसके भविष्य के उत्पादन को प्रभावित करता है। यदि जन्म के समय जो गोवंश के बछड़े हैं, जो केटल के न्यूबॉर्न काफ है, उनका रूमेन विकसित नहीं होता, अविकसित होता है। अतः इनकी पोषण की आवश्यकताएं एक सिंगल स्टोमच वाले पशुओं की तरह होती है। जो गाय के बछड़े हैं उनकी उचित वृद्धि हेतु इनके आहार में निम्न बातों का होना आवश्यक है। कौन-कौन सी बातें होना आवश्यक है? एक तो हाई क्वालिटी का पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन, हाई क्वालिटी का पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन। दूसरा भरपूर ऊर्जादायक आहार। तो तीसरा विटामिन ए व डी के साथ विटामिन बी।
और पर्याप्त मात्रा में खनिज लवण मुख्यतः कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम एवं क्लोराइड, इनका होना आवश्यक है। जो न्यूबॉर्न काफ है उनको जन्म के दो घंटे के अंदर ही माँ का प्रथम दूध, यानी जैसे जो न्यूबॉर्न काफ है उनको जन्म के दो घंटे के अंदर ही जो मदर का फर्स्ट मिल्क है, जिसको हम खीस बोलते हैं, कोलोस्ट्रम, प्रारंभ के तीन से पाँच दिन तक खीस को पिलाना आवश्यक है। बछड़े का वजन का लगभग दस प्रतिशत, जैसे बछड़े का वजन का लगभग दस प्रतिशत यानी दो से ढाई किलो कोलोस्ट्रम प्रतिदिन देना चाहिए। खीस को आंत द्वारा शोषित करने की क्षमता सिर्फ जन्म के प्रारंभिक दिनों में ही होती है। और ये कोलोस्ट्रम पिलाने के क्या क्या एडवांटेज है वो इसमें जैसा दिखाया गया कि कोलोस्ट्रम में प्रोटीन की मात्रा दूध से अधिक होती है। ये प्रोटीन मुख्य रूप से एंटीबॉडीज़ के रूप में होता है, जो अवशोषित होकर न्यूबॉर्न की रोग क्षम रोग रोधक रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और बीमारियों से बचाता है। और दूसरा कारण है कि इसमें मिनरल और विटामिन प्रचुर मात्रा में होते हैं। और तीसरा है खीस खीस लेग्जेटिव होती है, दस्तावार होती है, यानी कब्ज से बचाती है। पशु का पहला जो गोबर होगा that is meconium को बाहर निकालने में कोलेस्ट्रम मदद करता है। और यदि किसी कारणवश से उसको खीस उपलब्ध न हो तो खीस के स्थान पर शुरू के तीन चार दिनों में बछड़े को निम्न आहार देना चाहिए। यदि किसी कारण से उसको खीस उपलब्ध नहीं हो तो उसको कौन सा आहार देंगे? एक अंडे को दो सौ पचहत्तर मिली गुनगुने पानी में फेंटें, फिर उसमें आधा चम्मच कैस्टर ऑयल डाल देंगे और ten electronic unit IU vitamin A और आधा लीटर दूध और एंटीबायोटिक एटी एम जी मिलाकर फेंट कर मिलाएं, फेंट कर उसको पिला देंगे। तो क्या क्या होगा? दो सौ दो सौ पचहत्तर मिलीमीटर गुनगुने पानी में एक अंडा और कैस्टर ऑयल टेन I you और विटामिन ए आधा litre ten I U vitamin A और आधा लीटर दूध एंटीबायोटिक एटी एम जी मिलाकर फेंट देंगे और इसका तापमान चालीस डिग्री सेंटीग्रेड है। ये मिश्रण एक खुराक के लिए, इस तरह तीन खुराक एक दिन में पशु को खिलाएंगे यदि उसको कोलेस्ट्रम उपलब्ध नहीं हो रहा है। तो गोवत्सों को खिलाने की अनुसूची, जो केटल काफ है उनको खिलाने के लिए क्या-क्या ध्यान रख ध्यान रखेंगे। बछड़ों को तीन चार दिन तक खीस पिलाने के पश्चात दस से चौदह दिनों तक होल मिल्क पिलाया जाता है। तीन से चार दिन तक हम बछड़ों को क्या देंगे? कोलेस्ट्रम देंगे और इसके पश्चात दस से चौदह दिनों तक उसको होल मिल्क देंगे।
क्रीम उतरे दूध में प्रोटीन अधिक परंतु ऊर्जा कम होती है। जो जिसका क्रीम निकाल लेते हैं उसमें प्रोटीन अधिक होती है और ऊर्जा कम होती है। अतः क्रीम उतरे दूध को पिलाना आरंभ करते ही बच बछड़े को प्रचुर ऊर्जा वाला दाने का मिश्रण, काफ स्टार्टर दाने का मिश्रण खिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त दूसरे सप्ताह से उन्हें उत्तम किस्म का फलीदार फसल का फलीदार फसल प्रदान की जाती है और इसका रूमन विकास को प्रोत्साहन। इससे क्या होता है कि दूसरे सप्ताह से हम फलीदार फसल देंगे जिससे कि उसका रूमन का डेवलपमेंट हो सके और रूमन का विकास को प्रोत्साहन मिलता है। और चारा देने से उचित किस्म के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सूक्ष्म जीवों का विकास होता है। इसका ये लाभ होता है कि कम उम्र में बछड़ा चारा उपयोग करने लगता है, जो कि आर्थिक दृष्टि से उत्तम है। इतना चारा प्रदान किया जाता है कि जितना बछड़ा खा सके। और जो क्रॉस ब्रीड न्यूबॉर्न काफ होंगे बछड़ों, उनको खिलाने की सूची इस नीचे जो इस टेबल में दिखाया गया उसके अनुसार है। तो क्रॉस ब्रीड जो बछड़े होंगे उनको खिलाने के लिए शारीरिक भार के आधार पर, जैसे आयु एक से चार दिन, पाँच से चौदह दिन, पंद्रह से अट्ठाईस दिन और उनतीस से बयालीस और फिर तैंतालीस से छियासठ दिन, सत्तावन से सेवेंटी डेज, सेवेंटी वन से एट्टी फोर और लास्ट में one twenty one days to one eighty two days, यानी छः महीने तक। ये खीस की मात्रा किलोग्राम, ये भार का एक बटा दस भाग, दस परसेंट देंगे एक से चार दिन तक। एक से चार दिन तक और कुछ भी नहीं देंगे, न होल मिल्क देंगे, न क्रीम देंगे, न दाने का। एक से चार दिन तक ओनली कोलेस्ट्रम देंगे, जैसा कि इसमें टेबल में दिखाया गया। पाँच से चौदह दिन में खीस देना बंद कर देंगे और शरीर के भार का दस प्रतिशत हम क्या देंगे उसको, होल मिल्क देंगे। और फिर पंद्रह से अट्ठाईस दिन में, पंद्रह से अट्ठाईस दिन में खीस नहीं देंगे और होल मिल्क देंगे। एक से शरीर के भार का बीस परसेंट, बीस परसेंट होल मिल्क देंगे और बीस परसेंट क्रीम उतरा दूध देंगे और दाने का मिश्रण भी जी पॉइंट वन जीरो के जी देंगे। अब उनतीस से बयालीस दिन में उसको हम क्या देंगे, एक परसेंट शरीर भार का दूध देंगे, होल मिल्क, और दस परसेंट देंगे उसको क्रीम उतरा दूध और पॉइंट फाइव जीरो किलोग्राम उसको दाने का मिश्रण भी देंगे। और इस इसी तरह लास्ट में एक सौ इक्कीस से एक सौ बयालीस डेज में लगभग जब बछड़ा छः महीने का हो जाता है उस अवस्था में पूर्ण दूध नहीं देंगे, क्रीम उतरा दूध एक किलोग्राम देंगे और दाने का मिश्रण हम बढ़ा देंगे डेढ़ किलो। इस प्रकार इस न्यू बॉर्न काफ का पालन करा करते हैं या उसका पोषण किया जाता है। अब अब आगे दूध एक जैसे हम दूध दे रहे हैं, किंतु ये एक महंगा आ रहा है। यदि हम इन जो न्यू बॉर्न काफ है उसका पालन सस्ता उचित उचित रूप से करना चाहते हैं तो दूध के स्थान पर काफ स्टार्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये काफ स्टार्टर जो उच्च गुणवत्ता का प्रोटीन एवं ऊर्जादायक अवयवों का मिलाकर तैयार किया जाता है। काफ स्टार्टर क्या होता है? इसमें हाईली क्वालिटी प्रोटीन और हाईली एनर्जेटिक ऊर्जादायक कॉन्स्टिट्यूएंट को मिलाकर तैयार किया जाता है। काफ स्टार्टर इन जो न्यूबॉर्न काफ है उसके आहार में पंद्रह दिनों के पश्चात थोड़ा थोड़ा मिलाकर शुरू करते हैं। धीरे धीरे इसकी मात्रा बढ़ाते जाते हैं। दूध की मात्रा कम करते करते आठ सप्ताह दो दो महीने की उम्र तक पूर्ण रूप से दूध पूर्ण रूप से ख़त्म कर देते हैं। हम क्या करेंगे कि धीरे धीरे काफ स्टार्टर सोलह दिन के पश्चात हम मिलाना शुरू क्या करेंगे पंद्रह दिन के पश्चात और दूध की मात्रा कम करते जाएंगे और दो महीने पश्चात दूध की मात्रा कम्प्लीटली कम कर देंगे या नहीं देंगे, ख़त्म कर देंगे दूध की मात्रा को और उसको काफ स्टार्टर देंगे। इस काफ स्टार्टर में जैसे कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट होती है, इसकी संरचना कैसे होती है, इसमें पिसा हुआ महीन पिसा हुआ जो ये होता है फोर्टी सेवन परसेंट, मूंगफली खल फोर्टी परसेंट, मोलासिस टेन परसेंट, नमक two percent, mineral matter one percent, antibiotic three gram, three से सिक्स ग्राम। तो इनसे मिलाकर काफ स्टार्टर का निर्माण होता है, संरचना होता है और उनको निर्मित किया जाता है। काफ स्टार्टर व कम दूध के साथ बछड़े की पालन की अनुसूची। अब जैसे बछड़े की आयु सोलह से इक्कीस दिन और एक से दो महीना, दो से तीन, तीन से चार, पाँच, चार से पाँच और पाँच से छः महीना। होल मिल्क और काफ स्टार्टर और फलीदार चारा। सोलह से इक्कीस दिन में इसको होल मिल्क देंगे three point five K G, calf starter देंगे पॉइंट वन जीरो के जी और फलीदार चारा कुछ मात्रा में। फिर बाईस से अट्ठाईस दिन में होल मिल्क कम कर देंगे थ्री के जी, काफ स्टार्टर की मात्रा बढ़ा देंगे पॉइंट टू फाइव के जी और ये फलीदार चारा फलीदार चारा कुछ मात्रा में। इसी तरह एक से दो महीने में दूध की मात्रा आधी होगी, कितनी, वन पॉइंट सेवन के जी और काफ स्टार्टर मात्रा पॉइंट फाइव जीरो के जी और फलीदार जो चारा देंगे उसको भरपूर। इसी तरह दो से तीन महीने में ये दूध जो होल मिल्क है वो नहीं देंगे और इसके स्थान पर काफ स्टार्टर वन के जी देंगे। इसी तरह पाँच से छः महीने में होल मिल्क नहीं देंगे, काफ स्टार्टर देंगे टू के जी और फलीदार हरा चारा देंगे एडली भरपूर। अब छः माह से ऊपर के जो न्यू बॉर्न काफ होते हैं, जो गोवंश होते हैं, केटल न्यू बॉर्न काफ होते हैं, उनका पोषण किस प्रकार किया जाए? जो छः माह पश्चात उन गोवत्सों को पृथक पृथक अकेले आहार देना बंद कर देना चाहिए। छः मास की उम्र तक रूमेन अच्छी तरह विकसित हो जाता है एवं पशु हर प्रकार का चारा पचाने योग्य हो जाता है। अदलहनी जो नॉन लेगुमिनस चारे व भूसे के साथ पशु की उचित बढ़वार हेतु उसे साथ में दाना मिश्रण लगभग दो किलोग्राम आवश्यक है। यदि अच्छा दलहनी चारा उपलब्ध हो तो दाना मिश्रण की मात्रा घटाकर एक किलोग्राम की जा सकती है। और इसमें जैसा कि नेक्स्ट इसमें बताया गया, यदि इस समय उचित ऊर्जा और प्रोटीनदायक आहार इन न्यूबॉर्न काफ को शारीरिक भार वृद्धि में सहायक होता है। अतः जितनी जल्दी शारीरिक भार में वृद्धि होगी पशु उतना ही शीघ्र ब्रीडेबल एज यानी प्रजनन योग्य होगा। बढ़ते हुए गोवंश की आहार की आवश्यकता वृद्धि दर 500 ग्राम प्रतिदिन, शारीरिक वजन सत्तर, hundred, one forty, one sixty, two hundred, two hundred forty. इसमें डीएम की मात्रा हम देंगे सत्तर के जी में DM two point one zero K G, D C P two point five nine, T D N one point three nine, calcium gram में एट ग्राम और फास्फोरस फाइव ग्राम। इसी तरह शारीरिक भार टू फोर्टी पे होने पर डीएम देंगे five point nine seven, D C P six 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 four seven gram, छः सौ सैंतालीस ग्राम और टीडीएन देंगे three point six eight K G, calcium पच्चीस ग्राम और फास्फोरस पी सत्रह ग्राम। इस प्रकार इनका आवश्यकता वृद्धि के हिसाब से इन न्यूबॉर्न काफ को देंगे। अब जो वयस्क पशु है, जो एडल्ट पशु है, उनका पोषण, एक एक जो एडल्ट एनिमल है उसको ज़िंदा रहने के लिए बिना किसी प्रकार के शारीरिक भार में बढ़ोतरी के या कमी के, बिना किसी उत्पादन किए न्यूनतम पोषक तत्वों की आवश्यकता उसका निर्वाह राशन कहलाता है। उसका निर्वाह मेंटेनेंस राशन या निर्वाह राशन हम किसे किसको क्या कहते हैं? जो जिंदा रहने के लिए बिन जो शरीर में भार भार में बढ़ोतरी या कमी और बिना किसी उत्पादन के न्यूनतम पोषक तत्वों की आवश्यकता की पूर्ति निर्वाह आवश्यक निर्वाह राशन द्वारा होती है। प्रोटीन और ऊर्जा की न्यूनतम आवश्यकता शरीर के मेटाबॉलिक साइज पर निर्भर रहती है।
अनुरक्षण अवस्था में ऊर्जा की आवश्यकता महत्वपूर्ण क्रिया के लिए पड़ती है, जैसे श्वसन, हृदय की धड़कन, रक्त सर्कुलेशन और टीयर्स एंड वियर्स जो टिश्यूज़ के टूट फूट करने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता पड़ती है। अतः इस जैसे जो अनुरक्षण आहार है, जो निर्वाह आहार है, जो मेंटेनेंस राशन है, उसमें भोजन में पोषक तत्वों की इतनी मात्रा विद्यमान होनी चाहिए कि पशु के शरीर में संचय न तो संचय हो सके और न ही पशु को उस तत्व की कमी हो। इस प्रकार अडल्ट पशुओं का न्यूट्रिशन का ध्यान रखते हैं। अब है गाभिन, जो प्रेग्नेंट काऊ है, गाभिन गाय का राशन किस प्रकार का होगा। कुछ बछड़ियाँ कम उम्र में गाभिन हो जाती है, जिनमें भ्रूण के विकास के साथ साथ स्वयं के शारीरिक विकास हेतु अतिरिक्त पोषण की आवश्यकता होती है। इस स्थिति में एक थंब रूल के अनुसार शारीरिक वृद्धि हेतु आवश्यक आहार के साथ साथ सातवें महीने में एक किलोग्राम दाना देना प्रारंभ कर देना चाहिए। आवश्यक आहार के साथ साथ सातवें महीने से उसको प्रेगनेंसी राशन भी देना प्रारंभ करना चाहिए, जिससे बढ़ाते हुए दो किलोग्राम और भैंसों में राशन 1.5 से 3 किलोग्राम तक कर दिया जाता है। तो ये सिंपली हम एनिमल न्यूट्रिशन के क्या-क्या जो प्रिंसिपल्स हैं उसके बारे में हमने आज स्टडी किया। नेक्स्ट हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you.